तो स्पोर्ट्स के इस खास वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बात करेंगे इस वीडियो में AUSTRALIAN OPEN के बारे में और SUMIT NAGAL के बारे में। कुछ देर पहले एक वीडियो जरूर किया था, लेकिन आप सभी को जान के इस बारे में बहुत खुशी होगी कि SUMIT NAGAL ने जिस तरीके से इस मैच में जीत हासिल की है उसके पीछे की कहानी जो है वो बड़ी दिलचस्प भी है और ये भी है उस चीज़ में कि बहुत हार्डवर्क करके SUMIT NAGAL यहाँ तक पहुंचे और उन्होंने मैच जो है उसमें जीत हासिल की है। अब फटाफट आपको तीन चार चीज़ें बता देते हैं जो इनसे जुड़ी है, इनके करियर से जुड़ी हुई है। सबसे पहले SUMIT NAGAL, ये AUSTRALIAN OPEN की बात करने से पहले कुछ महीने पहले अगर जाएं, सितंबर 2023 की अगर बात करें, जहां पर इन्होंने एक ट्वीट किया था, एक इंटरव्यू दिया था, जहां पर इन्होंने कहा कि इनके पास में कोई स्पॉन्सर नहीं है, कोई स्पॉन्सर नहीं था और इनके अकाउंट में बचे थे सिर्फ अस्सी हज़ार रुपए। और इन्होंने ये कहा था कि भाई जब ये जर्मनी में ट्रेनिंग कर रहे थे वहां पर, क्योंकि ऐसे टूर्नामेंट्स के लिए बड़ी ट्रेनिंग की खास ज़रूरत पड़ती है और ऐसे में पैसों की बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत पड़ती है जहां पर किसी बड़े स्पॉन्सर की आ, मदद मिले, लेकिन इनके पास में कोई स्पॉन्सर नहीं था, पैसे नहीं थे। तो इन्होंने बोला कि आसान नहीं है मेरे लिए कुछ भी चीज़ें करना, बाहर ट्रेनिंग करना, रहना, खाना पीना, अपनी फिजिकल ट्रेनिंग करना, तो ये सारी चीज़ें आसान नहीं होती बिल्कुल किसी भी खिलाड़ी के लिए। और अगर टेनिस में कोई प्लेयर इंडिविजुअल खेल रहा है तो उसके लिए तो बिल्कुल भी आसान नहीं होती ये सारी चीज़ें। तो उसके बाद से लेके अब तक का सफ़र इनका बड़ा टफ रहा है। उसके बाद में ये ज़रूर है कि इन्हें इनके स्पोर्ट्स ब्रांड ने कम से कम थोड़ी मदद की है, इनके रैकेट, शूज़ वगैरह वगैरह चीज़ों को लेते हुए। और इसके बाद की अगर बात की जाए इनके साथ में, तो AUSTRALIAN OPEN के लिए वाइल्ड कार्ड एंट्री जो है उसके लिए इन्हें परमिशन नहीं मिली थी और उसके लिए इनका नाम ही हटा दिया गया था AITA की वजह से। अब AITA ने इनका नाम ही नहीं भेजा था वाइल्ड कार्ड एंट्री के लिए। इसकी कहानी ये है कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो डेविस कप का मुकाबला होने वाला है उसके लिए इनका नाम गया था कि ये खेलेंगे। हालांकि इन्होंने वहां से नाम हटा लिया कि मैं नहीं खेलूंगा, ग्रास कोर्ट में होने वाला है मुकाबला तो मैं वहां पर नहीं खेलूंगा। ऑल्दो क्वालिफिकेशन में SUMIT NAGAL ने यहां पर इंडिया में मुकाबले खेले थे, जिसके परफॉर्मेंस देखने के बाद AIT ने, AITA ने ये सुझाव दिया था कि इनका नाम जाएगा, ये वहां पर जाके खेलेंगे। जैसे इन्होंने नाम हटाया तो AITA ने कहा कि भाई हम वाइल्ड कार्ड एंट्री भी आपको नहीं जाने देंगे, आपको AUSTRALIAN OPEN में हमारी तरफ से कोई भी मदद नहीं मिलेगी, आप जाएं, अगर जाना है तो अपने दम पर जाएं और जो करना है करें। तो ये, ये भी चीज़ हुई। उसके बाद ये मैच अगर किसी को लग रहा था अलेक्जेंडर बुबलिक के अगेंस्ट जो उन्होंने मैच खेला, इसके पहले भी SUMIT NAGAL ने तीन क्वालिफायर्स मैच खेले हैं। तीन क्वालिफायर्स मैच खेल के वो यहाँ राउंड वन तक पहुंचे हैं और राउंड वन का मैच उन्होंने क्लियर किया है अलेक्जेंडर बुबलिक के अगेंस्ट।
अब ये भी एक बड़ी चीज़ है कि यार आज जिस तरीके का मैच इन्होंने खेला उसमें टैक्टिकल ब्रिलियंस की अगर बात करें कि भाई कहाँ से सर्विस लेनी है, जैसे कि अलेक्जेंडर बुबलिक की फर्स्ट सर्व सबसे ज़्यादा दमदार रहती है, वो उसमें पॉइंट्स हासिल करते हैं, तो इन्होंने अपनी सेकेंड सर्व को दमदार बनाया कि जब वो पहली सर्व करेंगे तो उनको रिवर्स जब ये करेंगे तो बेस लाइन के पास में बॉल जाए और वहां से अलेक्जेंडर बुबलिक जो है वो रिटर्न अपनी करें। सेकेंड सर्व इन्होंने अपनी एक मजबूत बनाई, ताकत बनाया और इसी के कारण अलेक्जेंडर बुबलिक की जो फर्स्ट सर्व है उसको भी इन्होंने नाकाम नाकामयाब कर दिया। दूसरी चीज ये है कि फाउल उन्होंने बड़े कम किए। अब जैसे अलेक्जेंडर बुबलिक की बात करें, डबल फॉल्ट्स उन्होंने नौ नौ किए, तो उसके वजह से जो पॉइंट्स मिले वो भी इनके साथ में गए। फिर इसके बाद ये देखा जाएगा कि हवा इतनी ज़्यादा आज तेज चल रही थी और उसमें बॉल के जो मूवमेंट है टेनिस की वो काफ़ी ज़्यादा हो भी रही थी, तो उससे अलेक्जेंडर बुबलिक को बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही थी जब ये आ, खेल रहे थे। और इन्होंने बहुत ज़्यादा कोशिश नहीं की कि ये ड्रॉप शॉट्स खेलें या नहीं खेलें, नेट के पास खिलाएं या नहीं खिलाएं, क्योंकि उनकी हाइट अच्छी है, वो ज़्यादा एडवांटेज ले सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें नहीं, एकदम बेसिक गेम खेला और अपना मुकाबला आसानी से जीता। चौथी बड़ी चीज़ जो ये है, चौंतीस साल बाद कोई भारत का ऐसा इंडिविजुअल प्लेयर आया है मेजर ग्रैंड स्लैम में जिन्होंने किसी सीडेड प्लेयर को हराया है, थर्टी फर्स्ट रैंक वाले को, थर्टी फर्स्ट सीडेड प्लेयर को, अलेक्जेंडर बुबलिक की अगर बात करें। रमेश कृष्णन 1989 में एक ऐसे खिलाड़ी थे इंडिया के फॉर्मर प्लेयर टेनिस के जिन्होंने ये अचीवमेंट अपने नाम में हासिल की थी और उसके बाद में अगर बात की जाए तो SUMIT NAGAL ने यहाँ पर ऐसा कर दिखाया है। हालांकि सोमदेव बर्मन का भी जिक्र जरूर आता है क्योंकि यूएस ओपन में भी उन्होंने एक जीत हासिल की थी इसी तरीके से, मेजर ग्रैंड स्लैम वो भी था। और अगर बात की जाए इसकी, इस टूर्नामेंट की, AUSTRALIAN OPEN की, तो इसमें SUMIT NAGAL का नाम जो है वो आता है। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि इस मैच के पहले की रही होंगी और उसमें ये भी चीज़ें समझ में आती हैं कि कितनी मुश्किल से SUMIT NAGAL ने ट्रेनिंग की है और अपने कोचेस के साथ ट्रेनिंग की है। हालांकि ये सिर्फ एक कोच के साथ ही ट्रैवल करते हैं ताकि इनका जो खर्चा है वो कम हो सके, क्योंकि इन्होंने कहा है कि जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे, जैसे जैसे अपने मुकाबले जीतेंगे, जितनी भी रकम आएगी वो सारी टेनिस में ही इन्वॉल्व करेंगे और उसमें ही इन्वेस्ट करेंगे ताकि ये और ज़्यादा बेहतर खिलाड़ी बन सकें और आने वाले समय में इंडिया के लिए मैचेस जीत सकें। तो उम्मीद करते हैं कि इनका ये सपना ज़रूर पूरा हो और हम सब भी इनके साथ में इनके जितने भी मैच होंगे उसके लिए विश ज़रूर करेंगे आने वाले अगले राउंड के लिए, क्योंकि अगला राउंड और ज़्यादा इनके लिए टफ होगा, राउंड टू AUSTRALIAN OPEN का जो रहेगा। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको भी अच्छा लगा होगा। अगर लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही साथ हमारे साथ बने रहें क्योंकि AUSTRALIAN OPEN से जितनी भी अपडेट्स हैं आपको स्पोर्ट्स तक पर मिलते रहेंगी। शुक्रिया।